Welcome to the master classes dear students. तो आज का टॉपिक है वैदिक कल्चर। लास्ट लेक्चर में हमने हड़प्पन सिविलाइजेशन कवर किया था, तो अब वैदिक कल्चर देखते हैं। इस टाइम में क्या लाइफ था और किस टाइप का कल्चर था उन लोगों का। तो वैदिक कल्चर हमने पहले भी पढ़ा था कि ये 1500 बीसी में स्टार्ट हुआ था और 600 बीसी तक वैदिक कल्चर रहा था। वैदिक कल्चर में एक्चुअली में जो रिटर्न एविडेंसेस थे, जिसे हमने कहा था हिस्टोरिकल पीरियड, क्योंकि पहले हमने पढ़ा था pre historic, then proto historic and फिर हिस्टोरिक पीरियड। तो एक्चुअली जो हिस्टोरिकल पीरियड है वो वैदिक कल्चर के बाद ही स्टार्ट होता है, क्योंकि वैदिक कल्चर के हमारे पास रिटर्न एविडेंसेस अवेलेबल हैं। देखो उस टाइम पे हमें लिटरेरी सोर्सेज तो मिले हैं वैदिक कल्चर के, लेकिन आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज नहीं है हमारे पास। वैदिक कल्चर के टाइम पे आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज अवेलेबल नहीं थे। तो जैसे वैदिक कल्चर की बात करें तो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन जो अराइज होता हुआ है आर्यंस। आर्यंस कौन थे, कहाँ से आए थे, क्या लैंग्वेज बोलते थे और क्या इनका कल्चर था। चलिए देखते हैं। आर्यंस का ओरिजिन को लेके डिफरेंट स्कॉलर्स का डिफरेंट व्यूज़ हैं। मैक्स मूलर का कहना था कि आर्यंस जो थे ये सेंट्रल एशिया से इंडिया आए हुए हैं। बाल गंगाधर तिलक का कहना था कि ये आर्कटिक रीजन से इंडिया आए हैं। लेकिन एविडेंसेस को देखें तो मोस्ट अप्रोप्रिएट जो एविडेंसेस मिले हमें वो सेंट्रल एशिया को माना जाता है कि इनका ओरिजिन जो है सेंट्रल एशिया से ही हुआ है, क्योंकि सेंट्रल एशिया की बोगाकाजी इंस्क्रिप्शन में इंद्र, वरुणा, मैत्रेय और नस्त्याज ये वैदिक गॉड्स का मेंशन मिला है। बोगाकाजी इंस्क्रिप्शन में इन गार्ड्स का वहाँ पे लिखा गया था, तो उससे लिंक कनेक्ट किया गया है कि हाँ हो सकता है कि ये आर्यंस जो है इनका सेंट्रल एशिया के ही ओरिजिन हो। लैंग्वेज की बात करें तो इनकी लैंग्वेज थी इंडो यूरोपियन। ऑक्यूपेशन इनका कैटल ब्रीडर थे ये, और हॉर्स लेके आए थे इंडिया। इंडिया में हॉर्सेस आर्यंस लेके आए हैं। स्टार्टिंग में ये अफगानिस्तान, पंजाब इस एरिया में रहते थे, लेकिन बाद बाद में जैसे टाइम बीता गया तो ये गैंगेटिक प्लेन्स तक भी आ गए थे। अगर इनका रूट की बात करें तो ये यहाँ पे सेंट्रल एशिया है, तो इस सेंट्रल एशिया से एक तो हिंदू कुश एरिया वाले से एंटर किए थे और दूसरा सीधा जो ईरान जो बॉर्डर लगता है वहाँ से ये यहाँ पे आके इंडिया के नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर एरिया में यहाँ पे रहने लगे थे, और बाद बाद में उन्होंने यहाँ से गैंगेटिक प्लेन्स में उस साइड भी शिफ्ट कर दिया था। तो ये था आर्यंस का ओरिजिन, उनकी लैंग्वेज, उनका ऑक्यूपेशन और इंडिया में वो कहाँ पे आके रहने लगे थे। Vedic age को हम दो पार्ट्स में डिवाइड करके पढ़ेंगे, early Vedic and later Vedic. Early Vedic period जो था ये 1500 बीसी से लेकर 1000 बीसी तक का जो पीरियड था इसे अर्ली वैदिक पीरियड कहा गया। एंड 1000 बीसी से लेकर 600 बीसी तक जो था इसे लेटर वैदिक पीरियड कहा गया। कि वैदिक लिटरेचर जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो Vedic age के जितने भी हमें एविडेंसेस मिले हैं वो सब वैदिक लिटरेचर में ही लिखा गया है। तो वैदिक जो वर्ड है ये विद वर्ड से लिया गया है। विद मीन्स नॉलेज, विद से ही फिर बाद में बना Vidya, Vidya mean knowledge. Then Vedic literature किस लैंग्वेज में लिखा गया था? तो वैदिक लिटरेचर संस्कृत लैंग्वेज में लिखा गया है। एक्चुअली में वैदिक लिटरेचर कोई एक बुक नहीं है, बल्कि ये एक कंपाइलेशन ऑफ बुक्स है। देखिए वैदिक लिटरेचर को फर्दर दो ब्रांचेस में डिवाइड कर दिया है, Shruti एंड स्मृति। तो इनके मीनिंग देखते हैं। Shruti का मीनिंग था टू लिसन एंड स्मृति का मीनिंग है टू रिमेंबर। देखिए होता क्या है कि जब ऋषि अपनी ध्यान मुद्रा में बैठे थे और उनको जो उस टाइम पे ख्याल आए उसको बताया गया Shruti. और ध्यान मुद्रा में उन्हें जो चीज़ें बोली, उन्हें जो लिखा गया उसे Shruti कैटेगरी में रखा गया। एंड स्मृति मीन्स कि जब आपने उन पे थोड़ा सा होमवर्क किया और एनालाइज किया, उसके बाद जो आपने चीज़ें लिखी हैं उन्हें स्मृति कैटेगरी में रखा गया। देखिए, Shruti में क्या क्या कवर हो रहा है? Vedas, Brahmanas, Aranyakas and Upanishads, ये Shruti कैटेगरी में आते हैं। फर्दर वेदास देखे जाए तो कितने हैं? चार, Rig veda, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। Then अगर स्मृति की सब कैटेगरीज देखें तो Vedangas, Puranas, Upveda and epics. Epics हमारे दो थे, रामायणा, महाभारत। तो ये था फ्लो चार्ट वैदिक लिटरेचर का। देखिए वेदास को अब एक एक करके डिस्कस करेंगे। फर्स्ट ऋग्वेद। ऋग्वेद लिखा था 1500 बीसी टू 1000 बीसी के पीरियड में। इसमें 10 मंडलाज हैं और 1028 हिम्स हैं। हिम्स मीन्स कि पोएम टाइप्स रहती थी और मंडलाज मीन्स बुक्स। तो Rig veda के अंदर कितनी बुक्स हैं? 10 बुक्स हैं। गायत्री मंत्र थर्ड मंडला में लिखा गया था और पुरुष सूक्ता टेंथ मंडला में लिखा गया। 10 मंडलाज में से फर्स्ट एंड टेंथ जो है ये लेटेस्ट मंडलाज हैं। जो रिसाइटर ऑफ वेदास होता था उसे हुत्री या होत्रा कहा जाता था। और हर एक Veda के अंदर एक Upveda आता है। जैसे, जैसे Rig veda के अंदर आयुर्वेद, और फर्दर हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे कि Upveda, हर एक Upveda जो था वो किसके साथ एसोसिएटेड था और उसका क्या फंक्शन था। देखिए पुरुष सूक्ता यहाँ पे दिखाया गया है। हिंदुइज्म में ये माना जाता है कि पुरुष सूक्ता के फोर आर्गन से फोर वर्णास का ओरिजिन हुआ है। से सर से ब्राह्मण्स, आर्म से क्षत्रिय, थाइज से वैश्य एंड फुट से शूद्रा। तो ये जो वर्णास है चार, उनका जिक्र भी पुरुष सूक्ता में किया गया है। और पुरुष सूक्ता कौन से मंडला में था? टेंथ मंडला में। इसमें ये दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गायत्री मंत्र कौन से मंडला में है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा जाता है। और पुरुष सूक्ता कौन से मंडला में था, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Then होत्रा या होत्री, ये कौन होते हैं और कौन से वेद के साथ एसोसिएटेड है। Then Upveda Ayurveda जो है ये कौन से वेद के साथ एसोसिएटेड है। तो इसमें याद कर रखने वाली चार चीज़ें हैं, एक थर्ड मंडला, टेंथ मंडला, आयुर्वेद Upveda और होत्र। इन चार जगह से क्वेश्चन आ सकता है ऋग्वेद पे। यजुर्वेद, यजुर्वेद किसके साथ एसोसिएटेड था? रिचुअल्स और सेक्रीफाइसेस। जो उस टाइम पे डेली लाइफ में जो रिचुअल्स परफॉर्म किए जाते थे और जो सेक्रीफाइसेस किए जाते थे उनका मेंशन किया गया है यजुर्वेद में। और यजुर्वेद को फर्दर सब डिवाइड किया गया है दो कैटेगरीज में, शुक्ल पक्ष एंड कृष्ण पक्ष। रिसाइटर ऑफ यजुर्वेद को कहा जाता था आध्वर्यु। धनुर्वेदा Upveda जो है वो एसोसिएटेड है यजुर्वेद के साथ। तो इसमें अभी ये लास्ट ईयर शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष पूछा गया था कि कौन से Veda के साथ एसोसिएटेड है। जेकेपीएससी के प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा गया था, शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष जो है ये कौन से Veda में है। तो क्वेश्चन सिंपल होते हैं, ज़्यादा डिटेल इतना ज़्यादा डीप जाके क्वेश्चन नहीं पूछेगा, क्वेश्चन यहाँ से बन जाएगा। जैसे ये रिसाइटर ऑफ वेदास, हर एक वेद का कौन कौन सा रिसाइटर था, उनके रिसाइटर को क्या कहा जाता है, तो ये चीज़ें हम डिस्कस कर रहे हैं साथ साथ में। जैसे अध्वर्यु और Upveda कौन सा है, हर एक जैसे पूछ लिया जाएगा धनुर्वेदा जो है ये कौन से वेद के साथ एसोसिएटेड है, तो आपने याद रखना धनुर्वेद जो है ये यजुर्वेद का Upveda है। सामवेद को कहा जाता है बुक ऑफ चैंट्स, क्योंकि इसमें जो मंत्र विसर्जन जो है उनकी पूरी डिटेल्स लिखी गई है सामवेद में। और इसका जो रिसाइटर होता है, रिसाइटर ऑफ सामवेद, उसको कहा जाता है उद्गात्री। Then Upveda Gandharvaveda, Gandharvaveda Upveda जो है वो सामवेद के साथ एसोसिएटेड है। अथर्ववेद को book of charms and magic भी कहा जाता है। अथर्ववेद को book of charms and magic कहा जाता है क्योंकि ये फोर्थ और लास्ट Veda है और शिल्प Veda Upveda अथर्ववेद के साथ एसोसिएटेड है। ब्राह्मण्स, ब्रह्मा मीन sacrifice. Brahmans में एक्सप्लेनेशन दी गई है वेदास की, तो वेदास को प्रॉपर एक्सप्लेन किया गया है और हर एक Veda में ब्राह्मण्स की सब ब्रांचेज हैं। जैसे Rig veda में तीन ब्राह्मण्स हैं, ऐत्रिया, कौशिताकी, समख्या। यजुर्वेद में भी तीन ब्राह्मण्स हैं, कथाका, तैत्तिरीया, शतपथ। सामवेद में पंचविशा, शादविशा एंड जैमिनिया और अथर्ववेद में Gopatha. Aranyakas means books of forest, books of forest, because ये जो बुक्स लिखी गई थी ये उन लोगों के लिए लिखी गई थी जो फॉरेस्ट में चले गए थे, जो दुनियादारी छोड़ के जंगलों में बैठ गए थे, जो संन्यासी बन गए थे, तो उनके लिए जो बुक्स लिखी गई है उन्हें कहा जाता है Aranyakas. Aranyakas में ब्राह्मण्स का कंक्लूजन दिया गया है, ब्राह्मणास का कंप्लीट कंक्लूजन लिखा गया है Aranyakas में। और ये रिचुअलिस्टिक लाइफ के अगेंस्ट थे और जो रिचुअलिस्टिक लाइफ से जो स्पिरिचुअल लाइफ का जो ट्रांजिशन आ रहा था उस दौर में Aranyakas लिखे गए। ये पूरी तरह से अपोज करते थे सेक्रीफाइसेस को और सपोर्ट करते थे मेडिटेशन को। Upanishad या वेदांता, Upanishad को वेदांता भी कहा जाता है। Vedanta means end of Vedas. तो Upanishad वैदिक पीरियड के लास्ट फेज में लिखे गए। टोटल 108 Upanishad हैं और ये जो प्रीस्टली लाइफ है इसके अगेंस्ट था। पहले हमने देखा कि जो रिचुअलिस्टिक लाइफ के अगेंस्ट था, जो रिचुअल्स थे, जो सेक्रीफाइसेस थे, उनके अगेंस्ट लिखा गया ब्राह्मण्स में। जो रिचुअलिस्टिक लाइफ थी या फिर जो सेक्रीफाइशियल लाइफ थी उसके अगेंस्ट लिखा गया Aranyakas में। अब थोड़ा और एडवांस होके Upanishad में क्या हुआ कि प्रीस्टली लाइफ के अगेंस्ट लिख रहा है और अब इंसान क्या है, फिलोसफर हो गया है, काफ़ी ज़्यादा सोचने लग गया है। इसीलिए Upanishad में, में ज़्यादा फोकस जो है वो फिलासफी पे है। इसमें डिफरेंट फिलासफीज़ में डिफरेंट चीज़ें बताई गई, जैसे तैत्तिरीय अतिथि देवो भव बताया गया। छांदोग्य में ओम और आश्रम लाइफ के बारे में ज़्यादा बताया गया, ओम एंड आश्रम लाइफ। चार आश्रम जो हैं, ब्रह्मचार्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ एंड संन्यासा, चार आश्रम्स के बारे में बताया गया है। Then Mundaka, जिसमें सत्यमेव जयते, ये भी इम्पोर्टेंट है, सत्यमेव जयते लिखा गया। Then Brihadaranyaka, Brihadaranyaka is oldest and largest Upanishad. And Katha, Katha में यमा और नाचिकेता इनकी कन्वर्सेशन बताई गई है।
तो Upanishad में आपको याद क्या रखना है, कितने Upanishad हैं, 108 हैं, किसके अगेंस्ट बताया गया है और इसका फोकस किस चीज़ पे रहा ज़्यादा। और ये जो छांदोग्य, मुंडाका, बृहदारण्यका, कथा और तैत्तिरीय Upanishad में क्या-क्या चीज़ें बताई गई हैं। ये इंपॉर्टेंट Upanishad 108 में से जो इंपॉर्टेंट Upanishad थे वो मैंने आपको बताया कि ये, ये इस, इस Upanishad में ये चीज़ बताई गई है। अभी तक Shruti का जो पोर्शन था वो कंप्लीट हो गया। अब स्मृति में जो सब डिविजन्स हैं जिसमें वेदांगास है, पुराणास है, Upveda, फिलोसफी, स्मृतिज और इपिक्स, इनके बारे में बताते हैं। तो फर्स्ट कवर करने के Vedangas. Vedangas are 6 in number. Shiksha, Kalpa, Vyakarna, Nirukta, Chanda and Jyotisha. तो 6 वेदांगास को याद रखने की एक सिंपल टेक्निक है। सचिन का वार नहीं रुकता, चांदना और जयवर्धना। ये एक स्टोरी छोटी सी याद रख लो कि सचिन का वार नहीं रुकता। चांदना एक श्रीलंका के स्पिनर थे और जयवर्धना श्रीलंका के बैट्समैन हैं। तो ये उन चांदना और जयवर्धना को बता रहे हैं कि सचिन का वार नहीं रुकता। सचिन मीन्स शिक्षा, का मीन काल्पा, वार मीन व्यय करना, निरुक्ता मीन निरुक्ता, चांदना चंदा, जयवर्धन ज्योतिषा। तो इसलिए ये आपको इसलिए याद रहेगा, सचिन का वार नहीं रुकता, चांदना ज्योत जयवर्धना। देखिए शिक्षा में क्या चीज़ को बताया गया था, phonetics means pronunciation of words. Then Kalpa में रिचुअल्स, जो डेली लाइफ में जो भी रिचुअल्स परफॉर्म किए जाते हैं, जो आप एक्टिविटीज़ करते हैं, वो काल्पा में बताया गया है। व्याकरण ग्रामर, निरुक्ता में एटाइमोलॉजी मीन्स ये एक डिक्शनरी थी जिसमें वैदिक पीरियड के जो भी टफ वर्ड्स थे उनकी एक कलेक्शन बनाई गई थी। चंदा मैट्रिक्स एंड मेजरमेंट्स, ज्योतिषी में एस्ट्रोनॉमी। तो इन चीज़ों की डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन थी वेदांगाज में। स्मृतिज़ की बात करें तो स्मृतिज़ भी छः थी। मानव स्मृति, याज्ञवल्क्य स्मृति, नारद स्मृति, प्रशारा स्मृति, बृहस्पति स्मृति, कात्यायना स्मृति। ये छह स्मृति थी, आपको याद रखना है। मानव स्मृति, याज्ञवल्क्य स्मृति, नारद स्मृति, प्रशारा स्मृति, बृहस्पति स्मृति एंड कात्यायना स्मृति।
Then epics Ramayana and Mahabharata. तो रामायणा किसने लिखी थी? वाल्मीकि। एंड महाभारता वेद व्यास। महाभारता में गीता का डिस्कशन किया गया है एंड रामायणा में लॉर्ड भगवान राम की लाइफ बताई गई है। Then Upveda, एक स्टार लगा दीजिए, इंपॉर्टेंट है। Upveda हमने पहले बताया था कि हर एक वेद के साथ एक Upveda एसोसिएटेड है। जैसे फर्स्ट वेद Rig veda, तो ऋग्वेद के साथ आयुर्वेद Upveda एसोसिएटेड है। ये डिस्कस करता है मेडिसिन्स के बारे में। Then Samaveda के साथ गंधर्ववेद, गंधर्व वेदा, और ये गंधर्व वेदा Upveda किसके साथ डील करता है? म्यूजिक के साथ। Then Yajurveda के साथ धनुर्वेदा, धनुर मीन्स आर्चरी। लास्ट अथर्ववेदा में शिल्पवेदा, और ये डील करता है साइंस एंड क्राफ्ट्स के साथ। ये आपने देखे चार उपवेदास, Rig veda के साथ आयुर्वेदा, सामवेद के साथ गंधर्ववेदा, यजुर्वेद के साथ धनुर्वेदा और अथर्ववेद के साथ शिल्पवेदा। और आयुर्वेदा किसके साथ डील करता है? मेडिसिन के साथ, गंधर्ववेद म्यूजिक के साथ, धनुर्वेदा आर्चरी के साथ एंड शिल्पवेदा साइंस एंड क्राफ्ट के साथ। कि याद रखने के लिए सिंपल है कि Rig veda और आयुर्वेदा दो कॉमन है। आयुर्वेदा सबसे कॉमन वर्ड सुना आपने तो ये Rig veda के साथ है। Then Shilpaveda, शिल्प लास्ट शिल्पा, एक लाइन है जिसकी लास्ट लाइन में खड़ी है शिल्पा, तो शिल्पा मीन्स लास्ट वाला जो है अथर्ववेद। कंफ्यूजन रहेगा आपका यजुर्वेद और सामवेद में, तो इसकी ट्रिक बताते हैं। एस जी है ना, एस जी ब्रांड क्रिकेट में एस जी के बैट, एस जी की helmet, S G, S mean Sama, G mean Gandharva. एक याद रखना आपने, एस वाले के साथ जी था, एस जी का बैट, साम के साथ गंधर्व और यजुर के साथ धनुर्, बच जाएगा यजुर तो अपने आप धनुर्। ठीक है, Upveda क्लियर। Then philosophies की बात करेंगे आप। वैदिक लिटरेचर में छः फिलोसफीज थी, न्याय, वैशेषिका, मीमांसा, वेदांता, सांख्य एंड योगा। न्याय फिलोसफी में एनालिटिकल फिलोसफी के बारे में डील किया गया। वैशेषिका में एटॉमिक बिल्डिंग्स ब्लॉक्स और कॉन्शियसनेस, एटम और कॉन्शियसनेस को इसमें डिस्कस किया गया। मीमांसा एक क्रिटिकल इंटरप्रिटेशन थी वेदास में, और Vedanta the essence of Vedas, ये वेदास पे ज़्यादा बात की है। और Samkhya consciousness and matter and yoga meditation and contemplation. इतना ही याद रखना काफ़ी है, ज़्यादा फिलोसफी में नहीं जाएंगे। फिलोसफी छः थी और हर एक फिलोसफी जो है वो किस टॉपिक पे बात कर रही है।
Then Puranas, Puranas are 18 in number और पुराना मीन्स ओल्ड, जिसमें मत्स्य पुराना ओल्डेस्ट पुराण है। और आपको पुराना में याद रखना कि पुराना में डिस्कस किया गया गया है। इसमें origin of world, then destruction and re origin of world, then genealogy of gods and rishis, ये पुराणास में डिस्कस किया गया। तो ये अभी तक हमने वैदिक कल्चर का लिटरेचर डिस्कस किया है। I think lecture काफ़ी लेंथी हो गया, तो ये पार्ट वन में हम इतना रखेंगे। पार्ट टू में हम डिस्कस करेंगे वैदिक कल्चर की geographical area, polity, religion, economy and social life, वो हम कवर करेंगे सेकंड लेक्चर में। तो आज के लिए इतना ही, thank you. अगर आपको लेक्चर अच्छा लग रहा है, ये सीरीज़ अच्छी लग रही है, तो प्लीज़ आप एक बार कमेंट कर दीजिए, ताकि मुझे पता लग जाए कि कितने लोग सीरियसली इस लेक्चर सीरीज़ को अटेंड कर रहे हैं।
You said never let me go.